आज कोलकाता की सड़कों पर टीएमसी कार्यकर्ताओं का हुजूम उमड़ा। मौका था शहीद दिवस का, जिसे टीएमसी हर साल 21 जुलाई को मनाती है। इस कार्यक्रम के बीच जमकर बारिश हुई और करीब 30 मिनट बाद जब बारिश थमी तो मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने अपना भाषण शुरू किया। ममता ने जीएसटी, जांच एजेंसियों के दुरुपयोग और राज्यों में सरकार गिराने को लेकर बीजेपी पर हमला किया। उन्होंने बांग्ला भाषा में कहा, भाजपा सरकार रोजमर्रा की आवश्यक वस्तुओं पर भी जीएसटी लगा रही है। वे इस टैक्स सिस्टम को लागू करके लोगों के मुंह से खाना छीनना चाहते हैं, जिससे मिष्टी, लस्सी और दही जैसी वस्तुओं की कीमत बढ़ जाएगी। मैं ये निर्णय जनता पर छोड़ती हूं कि क्या वे ऐसी सरकार चाहते हैं जो वस्तुओं के दाम बढ़ाने के अलावा कुछ न करे या देश के सर्वांगीण विकास के लिए काम करे। आगे ममता ने कहा कि बीजेपी जब 2024 में सरकार बनाने में असफल रहती है तो विपक्षी दलों को सरकार बनाने के लिए एक साथ आना होगा। अब आपको लग रहा होगा कि यह शहीद दिवस क्या है, टीएमसी का इससे जुड़ाव क्या है। उन्नीस सौ तिरानवे की एक घटना है। इस बरस में 21 जुलाई के दिन चुनाव में पारदर्शिता लाने के लिए फोटो वोटर कार्ड को लागू करने की मांग को लेकर एक रैली आयोजित की गई थी और उस रैली का नेतृत्व ममता बनर्जी कर रही थी। राज्य में उस समय लेफ्ट की सरकार थी और ज्योति बसु मुख्यमंत्री थे। ममता बनर्जी कांग्रेस से जुड़ी थी और राज्य की युवा कांग्रेस इकाई की अध्यक्ष थी। रैली के दौरान पुलिस ने गोलीबारी की, जिसमें तेरह कांग्रेस कार्यकर्ताओं की मौत हुई और कई लोग घायल हुए थे। ममता उस समय उभरती हुई नेता थी। इस घटना ने राज्य में उनके लिए सहानुभूति पैदा कर दी थी। साल उन्नीस सौ अंठानवे में टीएमसी का गठन हुआ और तब से लेकर आज तक 21 जुलाई के रोज शहीद दिवस के रूप में पार्टी मनाती है। बीच में दो साल 2020 और 21 में कोरोना के चलते शहीद दिवस नहीं मनाया गया था और ये बात तो जाहिर है कि टीएमसी सत्ता में है तो इसका आयोजन और भी बड़ा हो गया। इस रैली में ममता आने वाले एक साल के लिए अपनी पार्टी का एजेंडा कार्यकर्ताओं को बताती हैं। चर्चा ये भी हुई कि कितने मुख्यमंत्रियों की विपक्ष के नेतृत्व के लिए दावेदारी होगी, क्योंकि एक तरफ ममता बनर्जी हैं जो विपक्ष को साथ आने की बात कह रही हैं, दूसरी तरफ शरद पवार हैं जिनके यहाँ सभी विपक्षी दल जुटते हैं, कभी राष्ट्रपति तो कभी उपराष्ट्रपति के कैंडिडेट को फाइनल करने के लिए। तीसरी तरफ केसीआर हैं, तेलंगाना के मुख्यमंत्री, जो लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर राजनीतिक हमले कर रहे हैं, और फिर दिल्ली के मुख्यमंत्री और आपके सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल तो हैं ही। अगर आप इस विषय पर और विस्तार से जानना चाहते हैं तो Lallantop का जो राजनीतिक मामलों से जुड़ा विस्तार से चर्चा करने वाला विद्वानों से, पत्रकारों से पॉलिटिकल शो है नेता नगरी, जरूर देखा करिए। ये शनिवार की सुबह रिलीज होता है। अगली सुर्खी की तरफ बढ़ते हैं। आज देश की सर्वोच्च अदालत सुप्रीम कोर्ट में ज्ञानवापी मामले को लेकर सुनवाई हुई। कोर्ट ने फिलहाल आगे की सुनवाई अक्टूबर महीने के पहले सप्ताह तक के लिए टाल दी है। कोर्ट ने यह फैसला ज्ञानवापी मस्जिद के प्रबंधन से जुड़ी अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी की तरफ से दायर की गई याचिका पर लिया।
इस याचिका में सिविल कोर्ट के उस आदेश को चुनौती दी गई थी जिसके तहत मस्जिद का कमीशन सर्वे किया गया था। कोर्ट में इस मामले की सुनवाई justice D Y Chandrachud, justice Suryakant और जस्टिस नरसिम्हा की बेंच ने की। बेंच ने सबसे पहले मस्जिद पक्ष से उनकी आपत्ति पूछी तो मस्जिद कमेटी के वकील हुजैफा अहमदी का कहना था कि कमिश्नर बिना हमारी सहमति के नियुक्त हुए। निचली अदालत ने हमारी आपत्ति खारिज की तो हम हाई कोर्ट भी गए। आगे कोर्ट ने पूछा कि मस्जिद पक्ष ने अपनी सारी आपत्तियां जिला जज को दी थी क्या? इस पर हिंदू पक्षकारों के वकील सी एस वैद्यनाथन ने कहा कि मुस्लिम पक्ष को कमिश्नर की नियुक्ति के फैसले को चुनौती देने का अधिकार ही नहीं है। आगे जस्टिस सूर्यकांत ने कहा कि वे निचली अदालत को निर्देश देंगे कि आपत्तियों पर फैसला किए बिना आयोग की रिपोर्ट पर भरोसा ना करें। साथ ही कोर्ट का कहना है कि वे सीपीसी के आदेश सात नियम ग्यारह पर फैसले का इंतजार करेंगे और याचिका को लंबित रखेंगे। इसके अलावा अदालत ने दो रिट याचिकाओं पर भी विचार करने से इनकार कर दिया। इनमें से एक याचिका सर्वे के दौरान एक मस्जिद में पाए जाने वाले कथित शिवलिंग की पूजा करने के अधिकार की मांग को लेकर और दूसरी कार्बन डेटिंग और जीपीएस सर्वेक्षण की मांग करते हुए दायर की गई थी। आपने सुप्रीम कोर्ट के अपडेट सुने। कोर्ट से एक अपडेट और है गुजरात से। फिल्म मेकर अविनाश दास को गृह मंत्री अमित शाह के बारे में ट्वीट करने और जिसको कहा गया कि वो गलत संदर्भ में ट्वीट किया गया और राष्ट्रीय प्रतीकों के अपमान के सिलसिले में गुजरात की पुलिस ने गिरफ्तार किया था, आज उन्हें जमानत मिल गई। इस बारे में तस्वीर ट्वीट करते हुए उनके मित्र और फिल्म लेखक राम कुमार सिंह ने ट्वीट किया तो जानकारी लोगों के सामने आई। अगली सुर्खी, यूपी सरकार में नाराज चल रहे मंत्री dinesh khatik ने आज सूबे के मुख्यमंत्री yogi adityanath से मुलाकात की। मुलाकात के बाद dinesh khatik ने मीडिया से बातचीत की, सुनिए।
आदरणीय मुख्यमंत्री जी की स्पष्ट नीति है कि उत्तर प्रदेश में जीरो टॉलरेंस पे काम होना है और वो ही सब हमने बातें की हैं। जो हमारी समस्या थी, जो इश्यूज थे, वो माननीय मुख्यमंत्री जी को हमने बताया है और माननीय मुख्यमंत्री जी उत्तर प्रदेश को बड़ी ईमानदारी से चला रहे हैं और आगे भी चलाएंगे।
सर, आपने लेटर में काफी कुछ कहा था, उस पर आप क्या कहेंगे? आपने दलितों को आवाज
जो मैंने लिखा है उस पर अगर कानूनी कार्रवाई होगी उसके ऊपर माननीय मुख्यमंत्री जी ने पूर्ण रूप स्वतंत्र देव सिंह जी मेरे बड़े भाई हैं और वो कैबिनेट मंत्री हैं, मेरे प्रदेश अध्यक्ष हैं मेरे।
स्वतंत्र देव भी मौजूद थे, उन्होंने कुछ कहा सर? सीएम ने।
सीएम योगी की जीरो टॉलरेंस की नीति और स्वतंत्र देव सिंह बड़े भाई हैं। इन बातों को सुनकर ऐसा माना जा सकता है कि अब जल शक्ति मंत्रालय में सब कुछ ठीक है, लेकिन बीजेपी के लिए यूपी में फिलहाल सब ठीक नहीं नजर आ रहा है। एक दिन पहले dinesh khatik ने इस्तीफा देते हुए कहा था कि दलित होने के कारण अधिकारी उनकी बात नहीं मानते। dinesh khatik तो मान गए, इस्तीफा वापस ले लिया, लेकिन उन्नाव के सफीपुर से विधायक बम्बालाल दिवाकर नाराज बताए जा रहे हैं। बम्बालाल ने उन्नाव डीएम और सीडीओ को पत्र लिखकर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर रजनीश चंद्र अनुरागी पर गंभीर आरोप लगाए। विधायक का कहना है कि एग्जीक्यूटिव इंजीनियर रजनीश फोन रिसीव नहीं करते, फोन उठाते भी हैं तो अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते हैं। वैसे तबादले, इस्तीफे और जांच की आंच स्वास्थ्य विभाग में भी पहुंच चुकी है। यूपी में चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अमित मोहन प्रसाद की शिकायत अब प्रधानमंत्री के कार्यालय में भी की गई, जिस पर पीएमओ ने यूपी के मुख्य सचिव को मामले की जांच का आदेश दिया। यह शिकायत आर क्यूब ग्रुप के मालिक महेश श्रीवास्तव ने विद्वेष की भावना से भुगतान रोकने को लेकर की थी। इन्हीं अमित मोहन प्रसाद को लेकर डेप्यूटी सीएम और स्वास्थ्य महकमे के मंत्री ब्रजेश पाठक की एक चिट्ठी चर्चा में रही थी। उस चिट्ठी में कहा गया था कि ट्रांसफर पोस्टिंग में नियमों का ढंग से पालन नहीं किया गया, भ्रष्टाचार का जिक्र भी था, जिसके बाद मुख्यमंत्री yogi adityanath ने चीफ सेक्रेटरी के ही नेतृत्व में एक कमेटी बनाई थी जिसको जांच का आदेश दिया गया था। उसकी रिपोर्ट और आगे की कार्रवाई का अब सबको इंतजार है। अगर आप स्वास्थ्य विभाग से जुड़ी और भी जानकारियां चाहते हैं तो इस हफ्ते की इंडिया टुडे हिंदी मैगजीन जरूर पढ़ें, जिसमें विस्तार से इसके बारे में, इस पूरे प्रकरण के बारे में और दूसरे संबंधित प्रकरणों के बारे में बताया गया है। अगली सुर्खी की तरफ बढ़ते हैं। आज कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से नेशनल हेराल्ड अखबार मामले में ईडी ने पूछताछ की। दिल्ली के ईडी ऑफिस में करीब दो घंटे की यह पूछताछ अखबार से जुड़े कथित मनी लॉन्ड्रिंग केस में हुई। पूछताछ के बाद 25 जुलाई को एक बार फिर सोनिया गांधी को हाजिर होने के लिए कहा गया। ये पहली बार है जब किसी केंद्रीय जांच एजेंसी ने सोनिया गांधी से पूछताछ की। कांग्रेस ने इस पूछताछ के खिलाफ आज देश भर में प्रदर्शन भी किया। पार्टी ने आरोप लगाया कि सरकार विपक्षी पार्टियों के साथ दुश्मनों की तरह व्यवहार कर रही है। कांग्रेस के साथ कई और विपक्षी पार्टियों ने भी आज एक संयुक्त बयान जारी किया। इसमें कहा गया कि सरकार अपने राजनीतिक विरोधियों के खिलाफ प्रतिशोध की कार्रवाई कर रही है, विपक्षी दलों के नेताओं को लगातार टारगेट कर रही है। इस पर केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने टिप्पणी की। उन्होंने विपक्ष के विरोध को लेकर लोकसभा में एक बयान दिया और पूछा कि कानून के सामने हर व्यक्ति बराबर है या नहीं। मंत्री ने कहा, क्या कांग्रेस अध्यक्ष एक सुपर ह्यूमन है? कांग्रेस वालों को लगता है कि वे कानून से ऊपर हैं।